Hello friends, welcome to Maurya AFT classes. Friend, आज आज के आज के इस वीडियो में हम GST में Invoice हमें कब issue करनी है उसके बारे में हम आज डिटेल में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि GST में जो टैक्स का पेमेंट होता है वो GST के Invoice के बेसिस पे ही हम करते हैं, इसलिए GST की Invoice हमें कब काटनी है, उसका Time Limit क्या होता है, उसके बारे में आज इस डिटेल में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, हम ये जानते हैं कि GST में जो Tax Invoice है उसके जो प्रोविजंस हैं वो सेक्शन 31 में मिलते हैं और साथ में चैप्टर चैप्टर सिक्स में मिलते हैं। GST में जो Tax Invoice है फ्रेंड्स, उसके लिए कोई भी प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट नहीं है GST लॉ में, लेकिन GST Tax Invoice में क्या-क्या फील्ड्स हैं उसके बारे में GST लॉ में ज़रूर बताया गया है। वो फील्ड्स मैंडेटरी हैं GST Invoice में मेंशन करना, ताकि उस फील्ड के बेसिस पे जो भी इंफॉर्मेशन आप उसमें डालते हैं Tax Invoice में, उसके बेसिस पे आपका टैक्स कंप्यूट हो सके और आपकी लाइबिलिटी जो है पेमेंट की जा सके। सो फ्रेंड्स, हम बढ़ते हैं आगे और इसको डिटेल में हम देखते हैं कि GST Invoice हमें कब issue करनी है। GST Invoice फ्रेंड्स हम मैनुअली भी issue कर सकते हैं और इलेक्ट्रॉनिकली भी issue कर सकते हैं। इले-, इलेक्ट्रॉनिकली हमें मैंडेटरी नहीं है issue करना, लेकिन अब शायद ई इनवॉइसिंग आ चुका है डिपेंडिंग अपॉन द टर्नओवर, तो उसमें फ्रेंड्स कुछ लिमिट बनाए गए हैं जिसमें कि आपको ई इनवॉइसिंग Issue करना बहुत ज़रूरी है, इलेक्ट्रॉनिक Invoice. लेकिन बाकी उस टर्नओवर के बिलो में जो भी लोग आते हैं, जो भी रजिस्टर्ड पर्सनस आते हैं उस दायरे में, उनको ज़रूरी नहीं है। सो फ्रेंड्स, बने रहिए इस वीडियो में। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि Tax Invoice हमें कब issue करना है। फ्रेंड्स, Tax Invoice आप सभी को पता है कि जब जब टैक्सेबल सप्लाईज ऑफ गुड्स और सर्विसेज होती हैं तभी Tax Invoice Issue किया जाता है। Tax Invoice एक GST में रजिस्टर्ड पर्सन ही issue कर सकता है। कंपोजिशन पर्सन जो कि GST में रजिस्टर्ड है वो Tax Invoice Issue नहीं कर सकता है। फ्रेंड्स, Tax Invoice को issue करने के लिए नेचर ऑफ supply को समझना बहुत ज़रूरी है। नेचर ऑफ supply क्या है कि आपकी जो supply है वो गुड्स की है या supply services की है, क्योंकि इसके बेसिस पे ही Tax Invoice Issue किया जाता है। सो, एक रजिस्टर्ड पर्सन जो कि टैक्सेबल supply कर रहा है गुड्स और सर्विसेज की, वो टैक्सेबल वो Tax Invoice Issue करता है। सो, जैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि आपको नेचर ऑफ supply पता करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप Tax Invoice Issue कर सकते हो। सो नेचर ऑफ supply में पहले हम देखेंगे कि यदि आप गुड्स की supply करते हैं तो उस केस में आप Tax Invoice कैसे issue करेंगे।
आपको किस, क्या Time Limit होगा आपको Issue करने की। सो गुड्स की supply में फ्रेंड्स दो चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं कि क्या आपका गुड्स में मूवमेंट इन्वॉल्व है क्या। यदि आपका supply में मूवमेंट इन्वॉल्व है, यानी एक जगह से चल करके आपका माल दूसरे जगह पे जाता है, तो उस केस में Tax Invoice आपको कैसे Issue करनी है। और यदि आपके supply of goods में कोई भी मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं है तो उस केस में आप supply, आप Tax Invoice कैसे Issue करेंगे, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। सो यदि आपकी supply में मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है फ्रेंड्स, तो उस केस में आपको जो Tax Invoice Issue करना है, या तो आपकी फैक्ट्री में जब माल निकलता है या तो उस समय आप Tax Invoice काटेंगे या फिर उसके पहले काटेंगे। Tax Invoice जब कटेगा उसके बाद माल आपकी फैक्ट्री से निकलेगा, निकलने के बाद जिस इस, जिस डेस्टिनेशन पे उस गुड्स को डिलीवर होना है उस डेस्टिनेशन पे जाएगा, चाहे वो गुड्स पंद्रह दिन में पहुँचे या एक हफ्ते में पहुँचे, लेकिन आपका Tax Invoice जैसे ही चाहे पहले या फिर at the time of removal of goods from the factory आपको क्या करना है, Tax Invoice Issue करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कि tax invoice shall be issued before और at the time of removal of goods, ठीक है, where the supply involves movement of goods. In any other cases, जैसे मैंने बताया कि यदि आपके supply में मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व नहीं है तो उस केसेस में आइदर बिफोर और at the time of delivery और making available thereof to the recipient, यानी कि जो आपका रेसिपिएंट है उसको जब आप गुड्स अवेलेबल कराएँगे तो उस टाइम पे आप Tax Invoice काटेंगे या उसके पहले काटेंगे। जैसे लेट से that कि यदि आप किसी मॉल में सामान खरीदने के लिए जाते हैं तो उस टाइम पे इस उसमें गुड्स की मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं होती है। उस समय जब भी वो माल डिलीवर आपको किया जाता है, जब भी आप खरीदते हैं माल डिलीवर होता है, उसी समय आपको Invoice थमा दिया जाता है। सो फ्रेंड्स, जब मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व होगा तो या तो आप पहले या at the time of removal of goods आप Tax Invoice Issue करेंगे। यदि मूवमेंट ऑफ गुड्स नहीं है तो उस केस में फ्रेंड्स जब भी आप रेसिपिएंट को माल डिलीवर करेंगे या तो उसके पहले या तो या तो डिलीवरी के समय आपको Tax Invoice Issue करना है। इसके बाद गवर्नमेंट जो है on the recommendation of GST council, GST council के रिकमेंडेशन के आधार पर गवर्नमेंट कुछ ऐसे गुड्स की कैटेगरी ऑफ गुड्स को नोटिफाई कर सकती है जिसमें कि गवर्नमेंट खुद स्पेसिफाई करती है कि उस गुड्स को Issue करने, उस, उस गुड्स को supply होने पे उसका Tax Invoice आपको कैसे Issue करना है, किस टाइम पे Issue करना है और किस मैनर में Issue करना है, गवर्नमेंट आपको खुद प्रिस्क्राइब करेगी। इसके बाद फ्रेंड्स supply of services में आपको Tax Invoice कब Issue करना है, तो supply of services में या तो supply of services के पहले या फिर supply of services के बाद में आपको Tax Invoice Issue करना है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं आइदर बिफोर और after the provision of service, ये supply of services case में, लेकिन आपको उसमें भी कुछ टाइम का ध्यान रखना, but within a specified period, यानी कि वो वो स्पेसिफाइड पीरियड क्या है जिसमें कि आपको supply of services के केसेस में Tax Invoice आपको इशू करना है। ठीक है, अभी हम नीचे देखेंगे फ्रेंड्स कि आपको Time Limit क्या दी गई है, क्या स्पेसिफाइड Time Limit है supply of services के केस में जिसके बियॉन्ड में जाकर के आप Tax Invoice Issue नहीं कर सकते हैं। और इसमें भी है फ्रेंड्स कि यदि central government recommendation of GST council के आधार पर वो अपने नोटिफाई करेगी कैटेगरी ऑफ सर्विसेज को जिसमें कि Tax Invoice आपको कोई भी डॉक्यूमेंट वो स्पेसिफाई करेगी जो कि ये मान लिया जाएगा कि वो आपका एक Tax Invoice है, उस केस में Tax Invoice आपको इशू नहीं करना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट जो भी डॉक्यूमेंट्स उस केस में सजेस्ट करेगी उस पर्टिकुलर कैटेगरी ऑफ सर्विसेज के लिए, वो डॉक्यूमेंट्स ही Tax Invoice मान लिया जाएगा, आपको अलग से Tax Invoice Issue करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं अपने इस टेबल की तरफ, जिसमें कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे बताया कि यदि आप कोई भी supply करते हैं टैक्सेबल गुड्स का और यदि उसको उसमें मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है फ्रेंड्स, तो आपको इनवॉइस कब इशू करनी है या इधर बिफोर और at the time of removal of goods, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस टेबल में, ताकि आपको आसानी के लिए टेबल जो है प्रिपेयर किया गया है ताकि आपको समझ में आ सके। ठीक है, तो जब भी मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व होगा तो एट द टाइम या बिफोर आपको मूवमेंट ऑफ गुड्स के टाइम में Tax Invoice Issue करना है। और यदि आपकी supply में सर्विसेज इन्वॉल्व है फ्रेंड्स, तो मैंने बताया कि या तो supply के पहले सर्विसेज सर्विसेज की supply के पहले आपको Tax Invoice Issue करना है या फिर supply के बाद, लेकिन आपको तीस दिन के अंदर आपको Tax Invoice Issue कर देनी है after the supply of service. जब आप supply कर रहे हैं सर्विसेज की, उसके तीस दिन के अंदर आपको Tax Invoice Issue कर देना है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कि यदि कोई भी सप्लायर ऑफ सर्विसेज यदि एनबीएफसी है या इंश्योरेंस कंपनी है या फिर बैंकिंग कंपनी है, तो वो उसके लिए क्या Time Limit है, क्योंकि ये लोग भी सर्विसेज supply करते हैं, तो इन लोगों के लिए मैक्सिमम 45 डेज है। या तो ये पहले supply of services के पहले ही अपना Tax Invoice Issue कर सकते हैं या फिर supply of services के बाद, लेकिन 45 दिन से ज़्यादा इनको टाइम नहीं दिया गया है, इसलिए 45 दिन के अंदर इनको Tax Invoice Issue कर देना है। और फ्रेंड्स एक चीज़ और ध्यान रखने की, कभी-कभी ये इंश्योरेंस कंपनियाँ, बैंकिंग कंपनियाँ, एनबीएफसी कंपनियाँ, ये एक आपस में, क्योंकि ये डिस्टिंक्ट पर्सन होते हैं, इनकी कई सारे ब्रांचेज होती हैं, तो ये लोग एक दूसरे को भी सर्विसेज supply करते हैं। सो उस केस में अंडर सेक्शन 25 के तहत ये लोग सर्विसेज की supply देते हैं एक दूसरे को, तो उस केस में ये लोग इनवॉइस कैसे इशू करेंगे। सो फ्रेंड्स उस केस में ये लोग जब अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अपने supply of services को रिकॉर्ड करेंगे, या तो पहले और या तो जब भी ये रिकॉर्ड करेंगे अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, तो उस केस में इनको Tax Invoice अपनी इशू कर देनी है उस डेट पे, या फिर किसी भी क्वार्टर के एंड होने के पहले ही Tax Invoice Issue कर देनी है, आप इसमें देख सकते हैं। ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये टेबल में आपको दो चीज़ें मैंने डिस्कस करी, supply of services की Time Limit कितनी है और आपकी यदि गुड्स supply हो रही तो उसमें आपको कब इशू करना है Tax Invoice. अब फ्रेंड्स हम आगे बढ़ते हैं और हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि यदि कभी-कभी क्या होता है कि supply of goods में मतलब कंटिन्यूअस supply of goods होती है, जैसे कि आप ये देखिए कंटिन्यूअस supply of goods और कंटिन्यूअस supply of services होती है बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट में। यदि कोई रियल इस्टेट का बिजनेस कर रहा है, उसको बिल्डिंग बनाना है तो उसमें वो आर्किटेक्ट की सर्विसेज लेता है, इंटीरियर डिज़ाइनर की सर्विसेज लेता है, बहुत सारे जो मटीरियल सप्लायर होते हैं, बिल्डिंग मटेरियल supply, उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उसमें supply of goods भी इन्वॉल्व होती है और supply of services भी इन्वॉल्व होती है। या फिर जो बड़ी-बड़ी रेलवे लाइंस फ्रेंड्स बनती हैं उसमें भी इंजीनियर की सर्विसेज रिक्वायर्ड होती हैं और supply of goods की रिक्वायरमेंट वहाँ भी होती है। तो इस केस में क्या होता है, कंटिन्यूअस supply of goods भी होता है और कंटिन्यूअस supply of services भी चलती है। उस केस में आप Tax Invoice कैसे इशू करेंगे? जब आपके supply में कंटिन्यूअस supply of goods हो रही है, सो उस केस में जाहिर सी बात है फ्रेंड्स कि उसमें एक successive statement of accounts generate होता है। ठीक है, जब जब माल आप supply करेंगे तब एक आप एक Invoice Issue करेंगे, या फिर आपको उसमें पेमेंट भी आपको सक्सेसिव बेसिस पे आपको पेमेंट भी मिलता रहेगा। तो जब आप सक्सेसिव स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स या सक्सेसिव पेमेंट्स जब आपको मिलता है, तो चाहे आप स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स के पहले या पेमेंट्स के पहले या at the time of issue of successive statement of accounts और पेमेंट, आप इन दोनों में से किसी भी टाइम अपने Tax Invoice को इशू कर सकते हैं, या तो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स के पहले या फिर स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स जनरेट करते समय Tax Invoice आप जनरेट कर दीजिए, और या फिर supply यदि आपके क्या बोलते हैं कि पेमेंट आपको मिल रहा है, आपने सक्सेसिव स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स नहीं इशू करी लेकिन आपको पेमेंट मिल रहा, तो या तो पेमेंट के पहले आप इशू कर दीजिए Tax Invoice, या फिर at the time of receipt of payment. आप इस टेबल में देख सकते हैं फ्रेंड्स, डिटेल में आपको यहाँ पे समझाया गया। ठीक है, अब फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं कंटिन्यूअस supply of services के केस में। कई बार, कई एक बार क्या होता है, जो भी जो भी प्रोफेशनल्स होते हैं फ्रेंड्स वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करते हैं, बड़ी-बड़ी IT कंपनियां कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करती हैं, तो उसमें भी उनको कंटिन्यूअस supply of services देनी पड़ती है। सो उस केस में भी आपको ये जानने की जरूरत है कि कैसे आपको Tax Invoice Issue करना है। सो फ्रेंड्स, यदि कॉन्ट्रैक्ट में यदि due date of payment mention है तो आपको Tax Invoice या तो पहले या फिर before the due date of payment आपको Tax Invoice Issue कर देनी है। यदि आपके यदि कॉन्ट्रैक्ट से यदि आपका ड्यू डेट ऑफ पेमेंट यदि पता चल जाता है तो या तो पहले और या तो फिर जिस समय आपको पेमेंट ड्यू डेट है उस समय उस टाइम पे आप Tax Invoice Issue कर देंगे। यदि आपके जो भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ है फ्रेंड्स, यदि उस कॉन्ट्रैक्ट से आपका जो पेमेंट है वो असरटेनेबल नहीं है, यानी कि वहाँ से पेमेंट पता नहीं चल पा रहा है, सो फ्रेंड्स उस टाइम पे जाहिर सी बात है कि यदि पेमेंट कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन नहीं है ड्यू डेट ऑफ पेमेंट, तो जब आपको पेमेंट रिसीव होगा तो उस टाइम पे आप Tax Invoice Issue करेंगे या तो आप पहले Tax Invoice Issue करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस, इस टेबल में आप यहाँ पे देख सकते हैं बिफोर और at the time when the supplier और सर्विस रिसीव्स दी पेमेंट। अब क्या होता है कि कभी कई एक बार जो पेमेंट होता है फ्रेंड्स वो कंप्लीशन ऑफ सर्विस के बेसिस पे ही हमारा पेमेंट डिपेंड करता है। कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज होता है तो उस इवेंट के कंप्लीशन के बाद ही पेमेंट जो है ड्यू हो जाता है, ठीक है। तो उस, उस केस में हम Tax Invoice कैसे Issue करेंगे, तो ऑन और before the due date of completion of event, यानी कि वो इवेंट, इवेंट या तो कंप्लीट होने से पहले हम Tax Invoice Issue कर देंगे या फिर, या फिर जब वो कंप्लीट होगा तो उस समय भी हम Tax Invoice Issue कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये छोटी सी जो है इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था Tax Invoice से रिलेटेड, क्योंकि Tax Invoice जब कट जाती है फ्रेंड्स तो टैक्स भी ड्यू हो जाता है और उस Tax Invoice को पार्टिकुलर डेट पे जब कटा है तो आपको उस डेट पे जो है अपने G S T R, G S T R return में आपको वो इनवाइस अपलोड करनी पड़ती है और उसके बेसिस पे जो आपका रेसिपिएंट है उसको I T C मिल जाती है। सो फ्रेंड्स आपको बहुत ज़रूरी है जानना कि आपको इनवाइस कब काटनी है, क्योंकि इसी के बेसिस पे ही आपका सारा टैक्स लायबिलिटी ड्यू होता है। और Tax Invoice काटने में फ्रेंड्स ये चीज़ आपको समझना ज़रूरी है कि नेचर ऑफ supply क्या है। सो फ्रेंड्स ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much.